BIGBASS AUDIO चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ये है एक एंड्रॉयड सिस्टम और ये स्पेशली बना है थार के लिए। OEM स्टाइल है, जैसा आपका ओरिजिनल फ्रेम के साथ आता है वैसे ये 10.38 इंच स्क्रीन के अंदर आपको दो जी बी और बत्तीस जी बी का वेरिएंट मिलेगा। और आज हम इसके बारे में बात करेंगे, ये कैसा प्रोडक्ट है। बहुत भाई मेरे जो व्यूअर्स हैं यूट्यूब पर, उनका मैसेज और WhatsApp मैसेज आ रहे थे कि आप इसका मतलब अनबॉक्सिंग दिखाइए, प्रॉपर फंक्शन दिखाइए क्या है, जो मेरे से पॉसिबल हो पाता है। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए इस प्रोडक्ट को अनबॉक्स करके तो मैं आपको दिखाऊंगा इसकी स्क्रीन कैसी है, इसकी क्वालिटी कैसी है, क्या कुछ इसके फीचर हैं, तो हम इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर ये है बॉक्स की बाहर की फ्रंट लुक, जहाँ पर मतलब आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है फिट प्रॉपर एंड सूटेबल, यानी कि प्रॉपर फिटिंग के साथ आएगा, ठीक है। और फाइंड इंटरनल माइक इनसाइड, यानी कि इसका माइक भी इसके साथ इसके अंदर आएगा। और साथ में यहाँ पर ये बता रहे हैं कैनवस इंक्लूडेड है, यानी कि छः हज़ार रुपये का जो कैनवस है तो मार्केट में सस्ते से सस्ता भी आप मानेंगे तो पच्चीस सौ तीन हज़ार रुपये का आएगा, और बढ़िया क्वालिटी का जो पाँच छः हज़ार का आता है वो इसके साथ एब्सोल्युटली फ्री है। स्क्रीन जो साइज़ है ten point three eight inch है और दो जी बी और बत्तीस जी बी में अवेलेबल रहता है। और साथ में क्यू एल ई डी है, एंड्रॉयड ऑटो कारप्ले साथ में है। और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये जो एंड्रॉयड है ये ओ एम फिटिंग के साथ जो आता है वो मैक्सीलिंक ब्रांड के साथ आता है, जो इनका मतलब मैक्सी फिट के नाम पर इन्होंने एक इस प्रोडक्ट को मार्केट में उतारा है। और इसके बारे में हम बात करेंगे। और साथ में बता दूं इसके अंदर बहुत तरह के बहुत गाड़ियों के आते हैं, जैसे क्रेटा का लॉन्च हो चुका है, क्रेटा का मिल जाएगा, पंच का मिल जाएगा, थार का मिल जाएगा, एक्स यू वी फाइव हंड्रेड का मिल जाएगा, सेवन हंड्रेड का मिल जाएगा। कुछ और वेरिएंट्स आते हैं जो मैं आपको अभी एक स्क्रीन पर आपको एक फ़ोटो दिखा दूंगा, उसके साथ आपको मतलब ये दिख जाएगा। तो आइए अब हम इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। ये तो था फ्रंट, और यहाँ पर देखिए कि जो स्क्रीन की पिक्सल बताए गए हैं सिक्सटीन हंड्रेड बाय सेवन ट्वेंटी, यानी कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी है और ओ ई एम फिटिंग के साथ है। और ग्लोसी यूवी फ्रेम ये है, जैसे ये फ्रेम है ना, आपको दिखाऊंगा, ये ग्लोसी के साथ मतलब फ्रेम आता है, तो लुक काफ़ी ज़बरदस्त होने वाली है। और अगर आपको इसका पूरा वीडियो देखना है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाइए और थार का वीडियो अभी मैंने अपलोड किया था, मैक्सिलिंक की जो डेमो कार आई थी तो उस पर जाकर आप इसको देख सकते हैं। आइए हम इसके फीचर के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर ये फीचर इन्होंने बताए हुए हैं, आप देख सकते हैं। और थोड़ा पॉज करके आप देखेंगे तो आपको अच्छे से फीचर के बारे में पता लग जाएगा। और साथ में यहाँ पर इसका एमआरपी है। इसमें दो वेरिएंट आते हैं, वेरिएंट ए, वेरिएंट बी। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। और साथ में अगर कैनवस एक्टिवेट करते हैं तो हमारा क्या क्या फीचर यहाँ पर चलेगा, TPMS चलेगा, फ्यूल के बारे में बताएगा, एवरेज के बारे में बताएगा, डिस्टेंस, डोर इंडिकेशन के बारे में बताएगा और 2.5D 2.5D scratch proof glass इसके ऊपर लगा हुआ है, जीपीएस इसके अंदर है, आईपीएस स्क्रीन, वाईफाई आप सपोर्ट करता है और 12 मंथ की वारंटी है यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया हुआ है। तकरीबन एक साल की वारंटी यहाँ मिल जाएगी। और बात आ गई यहाँ पर वेरिएंट ए। वेरिएंट ए के अंदर आपको एंड्रॉयड ऑटो मिल जाएगा, कार प्ले मिल जाएगा, Subwoofer आउट मिल जाएगा, A H D camera support मिल जाएगा। उसके बाद क्वाड कोर टर्बो प्रोसेसर है और इक्वलाइजर्स हैं और आपको फुल एच डी स्क्रीन जो ये मिल रही है, यानी कि आपको क्यू एल ई डी जो बताई गई है वो इसके अंदर है वेरिएंट ए के अंदर, ठीक है। और वेरिएंट टू के अंदर क्या आ जाता है हम वो तो बता देते हैं। Android Auto, CarPlay, subwoofer out, A H D, quad core turbo processor है, फोर जी सिम यहाँ पर सपोर्ट करता है, ठीक है। और साथ में आपका जो फुल एच डी जो पिक्सल रेशो है वो है sixteen hundred by seven twenty, यहाँ पर भी आपको मिल रहा है वेरिएंट ए के अंदर और वेरिएंट बी के अंदर, दोनों में मिल रहा है। और यहाँ पर आपको थ्री सिक्सटी कैमरा अनेबल हो जाएगा, यानी कि वेरिएंट बी के अंदर थ्री सिक्सटी कैमरा आपको सपोर्ट करेगा। अगर इसकी नॉलेज लेना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जो थार का हमने वीडियो बनाया उसके अंदर मैंने ये सब बताया हुआ है। डिस्क्रिप्शन में भी मैं इसका लिंक दे दूंगा वीडियो का। और साथ में डीएसपी है, डीवीआर रिकॉर्डिंग भी इसके अंदर हो जाती है, ठीक है। तो ये कुछ मेन मेन जानकारी जो इस बॉक्स के ऊपर दी गई है। तो आइए मैं इस बॉक्स को ओपन करता हूँ। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे बॉक्स के अंदर आता है, यहाँ से एक बॉक्स और निकलता है। तो दोस्तों ये बॉक्स इस बॉक्स के अंदर से निकला है, ठीक है। और मैं इसको ओपन करने जा रहा हूँ। यहाँ पर हम इसको ओपन करते हैं और यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर कुछ ऐसी पैकिंग आ रही है। ये देखिए, सबसे ऊपर हमें मैक्सिलिंक का वारंटी कार्ड मिल गया, ठीक है। ये वारंटी कार्ड फिल होके जाएगा और ये आपका एंड्रॉयड आ गया। ये बहुत बड़ी स्क्रीन है, तो आप देख सकते हैं बहुत बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है, हाथ में जैसे मैं लगा रहा हूँ तो बहुत सॉलिड है। और यहाँ पर कुछ वायरिंग आ जाती है, ये भी आपको मैं दिखाता हूँ। और इस बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों हमने बॉक्स में से ये सारी वायरिंग निकाल ली है। यहाँ पर है मेन कपलर और साथ में है यहाँ पर कैनवस, जिसको आप इंस्टॉल करके जो आपकी डोर की इंफॉर्मेशन, फ्यूल, TPMS, ये सारे फीचर इसके साथ ही ऑन होंगे। इसके बारे में जानकारी हमारे पास वीडियो है, वो आपको मिल जाएगी। तो आपको वीडियो से ये आपको कैसे एक्टिवेट करेंगे उसके बारे में आपको पता लग जाएगा। तो ये था कपलर और साथ में ये है एक यूएसबी केबल, आप देख सकते हैं यहाँ पर यूएसबी केबल है। और साथ में ये एक पीछे लगने वाली वायर है जिसके साथ आप वीडियो आउट, फ्रंट कैमरा और ऑडियो इनपुट, ऑडियो आउटपुट और साथ में ये देख सकते हैं ये सिम स्लॉट है, यहाँ पर सिम डलता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप इसको ऐसे करेंगे तो यहाँ पर सिम स्लॉट आ गया, ये देखिए ये सिम स्लॉट है यहाँ पर, इसको थोड़ा सा प्रेस करने से ये खुल जाता है। तो आप इसको ऐसे लगाएंगे तो ये लग जाएगा। तो ये हार्नेस मिलेगी, कैमरा वायर मिलेगी और साथ में एक यूएसबी यानी कि दो यूएसबी केबल्स मिलेंगी, जीपीएस रिसीवर एंटीना आएगा और साथ में एक एफएम एंटीना केबल आएगी और इसके साथ एक यूएसबी कनेक्टर और आएगा और एक आएगा माइक। ये सारा सामान आपको इसके साथ ही मिलेगा। तो अब हम एंड्रॉयड के बारे में देख लेते हैं। तो कुछ ऐसा दिखने वाला है एंड्रॉयड, आप देख सकते हैं ये। तो इसके बारे में आपको बता देता हूँ मैं। यहाँ पर सबसे पहले मैक्सी लिंक, मैक्सी फिट की ब्रांडिंग मिल जाएगी और यहाँ पर माइक मिल जाएगा और यहाँ पर रीसेट की ऑप्शन मिल जाएगी। यहाँ पर पावर का, होम का, बैक का और वॉल्यूम प्लस और माइनस, ये टच आपको देखने को मिल जाएगा। और स्क्रीन काफ़ी अच्छी है और मैं इसको ओपन करता हूँ, ऑन करता हूँ और साथ में ये चीज़ मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए आप, ये कितनी शाइन दे रहा है ये फ्रेम। ये फ्रेम आपका सीधा गाड़ी के अंदर लग जाएगा और ये इसको बोलते हैं ग्लोसी। तो आप देखिए ये आपको शाइन दे रहा है, इसको ग्लोसी बोलते हैं। एक मैट फिनिश के अंदर आता है बट ये ग्लोसी के अंदर आपको मिल जाएगा। बैक साइड पर आपको यहाँ पर देखने को कुछ मिल जाएगा, ऐसा कुछ ये फ्रेम के अंदर लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। और मैक्सी फिट एंड्रॉयड प्लेयर यहाँ पर मॉडल नंबर थार है और यहाँ पर कुछ सीरियल नंबर है, 2023 फोर्थ मंथ का ये प्रोडक्ट है। और यहाँ पर फोर जी एंटीना लगेगा, जो आपका मतलब सिम स्लॉट है वो लग जाएगा, या यहाँ पर जीपीएस लग जाएगा, एंटीना केबल आएगी। यहाँ पर कुछ हम अपनी वायरिंग करेंगे और यहाँ पर ये पावर कनेक्टर आ जाएगा। आइए हम इसको अब ऑन करके देखते हैं। तो दोस्तों हमने एंड्रॉयड को स्टार्ट कर लिया है।
तो सबसे पहले हम स्क्रीन की बात करें तो स्क्रीन की क्वालिटी काफ़ी हद तक बहुत बढ़िया है, क्योंकि क्यू एल ई डी के अंदर है ये, कलर काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं। जो भी मार्केट में और एंड्रॉयड आते हैं उसके मुकाबले में इसके कलर काफ़ी अच्छे हैं। और हम इसकी टच की बात करें तो टच भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स कर रही है। तो आप देख सकते हैं कितना स्मूथ चल रहा है। और यहाँ पर हम सबसे पहले इसके अबाउट में जाएंगे तो हमें इस सिस्टम के बारे में पता लगेगा। ये टी एस एटीन मॉडल है, काफ़ी एक्सपेंसिव मॉडल है ये। अगर मार्केट से कुछ कोई और भी लेंगे तो आपको नॉर्मल एंड्रॉयड से महंगा ही मिलेगा, क्योंकि ये अभी लेटेस्ट है और एट कोर प्रोसेसर के साथ है ये। ये देखिए eight core Cortex T M A fifty five processor इसके अंदर वन पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ का लगा हुआ है। और जी पी यू यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर बत्तीस जी बी इंटरनल मेमोरी और दो जी बी इसके अंदर रैम आपको मिल जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर आपको रेवोल्यूशन भी दिख रहा है और ये सारा है। तो यहाँ पर मैं दिखा दूँ, यहाँ पर एक तो 360 कैमरा आपको मिल जाएगा जब आपकी गाड़ी के अंदर इंस्टॉल होगा तो 360 कैमरा की ये सारी सेटिंग्स होती हैं, ठीक है। उसके बाद आ गया आपका ए पी के इंस्टॉलर, आप बाहर के भी कोई भी ए पी के यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं। सेटिंग्स आ गई जो हमने पहले खोली है, ठीक है। इसके अंदर आप सेटिंग देख सकते हैं। यहाँ पर थीम आ गया, थीम के अंदर आपको अब ये देखिए, एक्चुअली हमने वाईफाई के साथ इसको इंस्टॉल किया हुआ है, और सॉरी कनेक्ट किया हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो जैसे ही मैंने इसको थीम में गया तो डाउनलोडिंग की ऑप्शन आई हुई थी, कुछ नया आया होगा तो ये डाउनलोड हो रहा है। ये आपके सामने ही है, आज ही आ गई है। ये देखिए हमने थीम को ओपन किया तो यहाँ पर ये थीम्स कुछ अपडेट होकर आई हैं। आप कोई भी थीम अपनी मनपसंद से लगा सकते हैं, ठीक है। 360 बारे के बारे में बता दिया है। एंड्रॉयड जीपीएस टेस्टिंग है, ये भी आपकी साथ में ही है जैसे फ़ोन के अंदर होती है, ठीक है। तो अगर हम इसको रिसीवर को लगाएंगे तो हो सकता है ये भी अच्छे से वर्क करे। असिस्टेंट आ गया, आप गूगल असिस्टेंट भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये देखिए जो भी आप बोलेंगे, जैसे गूगल यूट्यूब ओपन, तो आप देखिए अभी अभी देखिए क्या होगा। ये देखिए ये असिस्टेंट भी साथ में है आपके। ड्राइव करते समय आप कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर गूगल असिस्टेंट भी आपको मिल जाएगा, ऑक्स मिल जाएगा, ठीक है। ऑक्स की सेटिंग आप कर सकते हैं। तो ये नो वीडियो सिग्नल आ रहा है, ठीक है तो ऑक्स में जा सकते हैं, ब्लूटूथ है, बूट एनिमेशंस है, गूगल रूम आ गया, डिज्नी हॉटस्टार आ गया, डीएसपी आ गया, इसका डीएसपी आप अच्छे से सेटिंग कर सकते हैं। सराउंडिंग आ गई है, इसके बारे में अगर आप पूरी जानकारी चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर जाइए और थार वाला वीडियो देखिए, उसके अंदर इसके बारे में आपको बताया गया है। जोन वन टू गेन आप सेट कर सकते हैं ऊपर नीचे जो भी है, ठीक है, गेन कितना बढ़ाना है, Subwoofer का कितना कम करना है, वो सारा आपका यहाँ पर सेटिंग हो जाएगी। और यहाँ पर आप high pass filter, low pass filter, ये सारा आप देख सकते हैं। कम कंप्रेशन भी यहाँ पर आप कर सकते हैं, ठीक है। आपको अगर साउंड की अच्छी नॉलेज है म्यूज़िक की तो आप यहाँ पर ये सारी फ्रिक्वेंसी सेट कर सकते हैं। और बेस फिल्टर यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, आपको कैसी क्वालिटी चाहिए। और इसको यूज़ करने के बाद ही आपको पता लगेगा। उसके बाद फेसबुक आ जाएगा, फेसबुक आ जाएगा, फाइल मैनेजर आ जाएगा, जो आपने पेन ड्राइव वगैरह लगाई हुई है उस वो आपको यहाँ पर जाके मिल जाएगा। यहाँ पर you I disc आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद here we go, ये एक मैप का ही ऑप्शन है। जियो सिनेमा भी आ गया है भाई साहब, जियो भी इसके अंदर मिल गया आपको। टीवी भी आ जाएगा, लुक्स टीवी जो देखते हैं क्या है इसके अंदर, तो लुक्स टीवी भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इंटरनेट होना ज़रूरी है, फोर जी सिम आपको इसके साथ लग जाएगा, तो फोर जी सिम के अंदर जाके आप टीवी वगैरह भी देख सकते हैं। तो कुछ मुझे ये आपके सामने आ रहा है, कुछ अलग लैंग्वेज के अंदर है, तो आप इसको जब लगवाएं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मैप आ गया, म्यूज़िक आ गया, म्यूज़िक की नॉलेज के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो आप थार वाला वीडियो देखिए, आपको म्यूज़िक के बारे में पता लग जाएगा। नेटफ्लिक्स आ गया, फ़ोन लिंक आ गया, प्ले स्टोर आ गया, कोई भी आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। प्राइम आ गया, अमेज़ॉन प्राइम वीडियोस देख सकते हैं। उसके बाद क्विक पिक्चर्स, जो भी पिक्चर इसके अंदर होगी वो आपको यहाँ पर क्विक पिक्चर में दिखाई देगी, ठीक है जी। और यहाँ पर एफएम आ गया है, एफएम सुनने के लिए आपको पता ही है, एफएम चैनल TPMS आ गया है, तो TPMS अगर आपकी गाड़ी सपोर्ट करती है तो यहाँ पर TPMS भी आपको दिखाई देगा, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है अनकनेक्टेड, ठीक है, इसीलिए ये हमारे को नहीं दिखा रहा है। स्पॉटिफाई से गाने वगैरह सुन सकते हैं, स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल आप सिंक कर सकते हैं। टी लिंक फाइव आ गया है, ये मतलब कार प्ले है आपका, यहाँ पर आप यूज़ करोगे तो आपका Android auto car play automatically चल जाएगा, ठीक है जी। उसके बाद सर टीवी आ गया है, वीडियोस आ गए हैं। वीडियोस की क्वालिटी मैं अभी आपको दिखाने जा रहा हूँ, अगर वीडियो है इसके अंदर तो I think video इसके अंदर नहीं है, तो वीडियो देख लेते हैं अगर कोई है। ये देखिए एक वीडियो मेरे सामने आई तो है, ये कुछ चाइनीज़ वीडियो है, तो हम इसको फुल कर लेते हैं और यहाँ पर आपको क्वालिटी दिखाते हैं।
तो वीडियो क्वालिटी यानी कि स्क्रीन की क्वालिटी तो बहुत अच्छी है, जिसकी वजह से आपको वीडियो भी अच्छी आ रही है। तो हम चलते हैं बैक में और यहाँ पर यूट्यूब आ गया है। और यूट्यूब पर हम कुछ वीडियो देखते हैं। यहाँ पर ये देखिए, कुछ गेमिंग वीडियो है, ठीक है। और इसको मैं स्क्रीन बड़ी कर लेता हूँ। रैंडमली जो वीडियो मेरे सामने आ गई वो उसको मैं चलाने जा रहा हूँ। और आप इसकी सेटिंग देखिए, अभी मैं सेटिंग में जा रहा हूँ। जितने भी ज़्यादा से ज़्यादा पिक्सल्स हैं वो मैंने यहाँ पर कर दिए और आप इसकी क्वालिटी देखिए ज़रा। ये भाई साहब इसकी क्वालिटी है बहुत ज़बरदस्त, मज़ा आ गया इसको देखने के बाद। और हम कुछ सॉन्ग देख लेते हैं। एक्चुअली ऑडियो सिस्टम, ऑडियो मैं इसलिए नहीं चला रहा क्योंकि कॉपीराइट आ जाता है। तो भाई यहाँ पर मैं कुछ ग्राफिक्स चला देता हूँ। देखिए इस वीडियो में मैं कुछ भी स्किप नहीं कर रहा हूँ और आपको ये वीडियो क्लैरिटी आपको दिख रही होगी। तो आप यहाँ पर भी देखिए, मैं इसको 1080 पर पिक्सल पर कर रहा हूँ 60 फ्रेम के ऊपर। तो आप देखिए ये क्लैरिटी मतलब बहुत ही अच्छी क्वालिटी की स्क्रीन है। आप लगवाइए, इसके साथ जाइए और फील लीजिए एक म्यूज़िक प्लेयर का, ठीक है। तो ये यूट्यूब रहा। यूट्यूब के बाद हम अब चलते हैं इसके बाकी के फीचर के बारे में और क्या रह गया है। बस यूट्यूब, ये आपका डीवीआर आ गया है, जो आपका कैमरा वगैरह लगेगा तो उसकी रिकॉर्डिंग वगैरह यहाँ पर शो करेगा, ठीक है। अभी हमारा कैमरा कुछ भी नहीं लगा है तो ये नहीं शो कर रहा है। वीएलसी प्लेयर यहाँ पर मिल जाएगा। तो आफ्टर ऑल इसकी परफॉर्मेंस, इसका क्वालिटी वाइज सब एकदम बढ़िया है। तो जिस मेरे भाई को ये प्लेयर चाहिए तो BIGBASS AUDIO से आप ले सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं तो आप मुझे कॉल और WhatsApp कीजिए, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, ऑर्डर कीजिए, ऑर्डर करना है WhatsApp कीजिए। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।